टेंथ क्लास के सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, हम स्टार्ट कर रहे हैं polynomial. Polynomial जो है वो हमारे एलजेब्रा का पोर्शन है, ठीक है। तो polynomial सबसे पहले क्या होता है, जिस एलजेब्रा में क्या होता है, एक वेरिएबल होता है, वन वेरिएबल होता है और उनसे बनके टर्म्स बनती है। तो जिसमें वन से ज़्यादा टर्म्स होती है, देखो वन टर्म होगी तो monomial कहलाएगा, और जिसमें more than two and two से ज़्यादा टर्म्स होती है that is called polynomial, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे हमने एक ले लिया कि पी एक्स इक्वल्स टू हमारे पास हो three x cube plus five x plus two, इस तरीके से। तो ये हमारा देखो वन टू थ्री टर्म्स बनी ना, तो ये कहलाएगा polynomial, ठीक है। तो polynomial कहलाएगा ये। अब हम सीखते हैं कि polynomial में उनके zeros कैसे फाइंड करते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो एक होता है ग्राफ से देखना। जैसे आप लोग जानते हो ग्राफ में एक आपका एक्स एक्सिस होता है, एक आपका होता है वाई एक्सिस, ठीक है। अब यदि हमें इसके zeros फाइंड करना है, जैसे ये एक्स में है तो zeros फाइंड करना है। अब इस पे ग्राफ ड्रॉ होता है, ये ग्राफ इस पे कितनी वन पॉइंट और टू पॉइंट पे टच कर रहा है, तो इसके zeros कितने होंगे, टू होंगे। ऐसे यदि किसी ग्राफ में ये सपोज कि आपका एक्स एक्सिस पे फोर टाइम या थ्री टाइम्स टच करता है, जैसे कि ये, तो वन टू और थ्री, तो इसके zeros कितने होंगे, थ्री। ये हमने पता करना सीखा ग्राफ से, जितनी बार वो लाइन उसको एक्स एक्सिस पे टच करेगी या इंटरसेक्ट करेगी वो उसका क्या कहलाएगा, zeros, ठीक है। और बाकी एक और तरीका जो है वो कैसे पता करते हैं हम, जैसे अब अब यहाँ पर हमें जो वेरिएबल है एक्स उसकी पावर कितनी दिख रही है, थ्री, तो इसके जीरो कितने होंगे, थ्री होंगे, ठीक है। ऐसे ही हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो होती है, जैसे a x square plus b x plus c, तो इसमें मैक्सिमम पावर कितनी दिख रही है वेरिएबल की, टू, मत इट मीन्स इसके जीरो कितने होंगे, टू, ठीक है। तो आइए हम जीरो निकालना, उनके रिलेशन और भी उनके बारे में डिटेल सीखते हैं, ठीक है। देखिए देखिएगा फर्स्टली जैसे मैंने एक इक्वेशन ले ली है six x square minus seven x minus three. अब इसमें हमें जीरो फाइंड करना है, तो जीरो फाइंड करना है तो और उनके रिलेशन भी फाइंड करना हो, यदि वो कहे कि prove show that its relation, तो हम वो चीज़ें सब सीखेंगे। पर सबसे पहले तो हम कैसे पता करेंगे कि जीरो कितने हैं, पावर से। कितनी पावर है, टू, मतलब इसके zeros कितने होंगे, टू। जीरो होता क्या है, जीरो वो वैल्यू होती है, जीरो वो वैल्यू होती है जिसे यहाँ पे पुट करने पे इस पूरी इक्वेशन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो आ जाएगी, ठीक है। तो इसका जीरो यदि निकालना है तो सबसे पहले हम फैक्टराइज मेथड यूज कर रहे हैं। हम क्या करेंगे, जो हमें एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट डिसेंडिंग ऑर्डर में जमाएंगे, स्क्वायर सबसे पहले, फिर पावर वन, फिर पावर एक्स की पावर जीरो है, मतलब वन हो गया। तो यहाँ पे हमें दिख रहा है सिक्स, सिक्स, सिक्स का हम थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स थ्री से कितना आएगा, एटीन। अब हमें इस सेवन को इस तरीके से तोड़ना है कि मल्टीप्लाई करने पे तो 18 आए और यहाँ क्या साइन लगा इसके आगे माइनस, माइनस करने पे कितना आ जाए, सेवन आ जाए, ठीक है। तो नाइन में से यदि मैं टू को माइनस करता हूँ तो कितना आएगा, सेवन, और नाइन टू जा कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई करता हूँ तो एटीन आएगा। मतलब हम इसे ऐसा लिख सकते हैं कि six x square minus nine minus two x minus three, ठीक है। अब आगे six x square as it is रहेगा, इसका मल्टीप्लाई करूंगा तो नाइन और ये एक्स का मल्टीप्लाई होगा तो क्या जाएगा नाइन एक्स, ऐसे ही माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, टू का एक्स में मल्टीप्लाई होगा two x minus three as it is. Is that clear? Now continue, हम यहाँ क्या करेंगे, टू टू के पेयर बना देंगे, इनमें से कॉमन निकालेंगे। देखो थ्री की टेबल में सिक्स भी आता है, थ्री की टेबल में नाइन भी आता है, तो थ्री कॉमन, और क्या टर्म, टर्म दिख रही है कॉमन, एक्स एक्स दोनों जगह, तो एक्स कॉमन ले लिया, थ्री टू जा सिक्स, ठीक है, थ्री कॉमन चलेगा तो टू बचेगा। यहाँ पे एक्स स्क्वायर में से एक्स बाहर हुआ है तो ओनली वन एक्स, फिर यहाँ पे minus as it is nine, तो थ्री थ्री जा नाइन तो थ्री बचेगा और एक्स ऑलरेडी कॉमन है तो फिर प्लस इन दोनों टर्म में क्या कॉमन दिख रहा है, कुछ भी नहीं, और जब कुछ भी कॉमन नहीं होता है तो वहां पे ऑलरेडी वन कॉमन होता है, ठीक है, टू एक्स माइनस थ्री। अब देखो इन दोनों पार्ट में हमें two x minus three, two x minus three दिख रहा है, तो टू एक्स माइनस थ्री को यदि मैं कॉमन निकाल दूं बेटे तो हमारे पास बचेगा थ्री एक्स प्लस वन, ठीक है। अब ये दो हमारे क्या बन गए, फैक्टर बन गए। इनसे यदि हम जीरो फाइंड करते हैं तो इनसे जीरो फाइंड आउट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, टू एक्स माइनस थ्री को भी जीरो के इक्वल रखना पड़ेगा और थ्री एक्स प्लस वन को भी जीरो के इक्वल रखना पड़ेगा, ठीक है। यहां से हम देखें तो two x equal to minus का थ्री इधर आके प्लस का थ्री हो जाएगा और three x equal to minus one हो जाएगा, प्लस का है तो यहां से आपको एक जीरो जो मिलेगा वो हो जाएगा थ्री बाई टू और यहां से x equals to minus one by three, ठीक है। इस तरीके से इस इक्वेशन के दो जीरो क्या हो रहे हैं हमारे पास, three by two and one by three. आशा करता हूं ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। ऐसे ही क्वेश्चन को आप ट्राई कीजिएगा, अपनी बुक में से आप क्वेश्चन ले सकते हैं, सॉल्व कीजिएगा। कोई प्रॉब्लम आए तो एक बार इस वीडियो को वापस से देखिएगा और आपको क्वेश्चन समझ में आएंगे, आप कर सकेंगे, ठीक है। अच्छे से प्रैक्टिस करते रहिए और यदि आपको मेरे क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लीजिएगा। Okay, thank you.